आज हम आपको बताएंगे कि पढ़ाई पर ध्यान कैसे लगाएं उचलता कूता रहता है एक ही पल में दुनिया के किसी भी कोने में चला जाता है किसी भी व्यक्ति के बारे में सोचना शुरू कर देता है जिसको ऐसा होता है कि हाथ में किताब होती है लेकिन दिमाग कहीं और होता है किसी को girlfriend याद आ जाती है तो किसी को नया mobile का ख्याल, कभी दोस्तों के साथ मज़ा करने की इच्छा तो कभी लंबे सफर जाने का विचार तो दोस्तों आईए जानते हैं कुछ ऐसी बातें जिनके द्वारा आप अपने आपको पढ़ाई में ध्यान लगाने पर line-up कर सकते हैं यानि कि आपकी मदद करेंगे तरीके पढ़ाई में ध्यान लगाने में सबसे पहला है सही time table कई बार जादा motivate होकर हम कम समय में जादा topic cover करने का target बना लेते हैं जब करने बैठते हैं तो होता नहीं इसका हल है कि बड़ा तो सोचो पर शुरुआत छोटे से करो यानि कि आपकी दिमाग के इधर उधर जाने की आदत वो एक्दम से नहीं जाने वाली शुरू में पढ़ाई का थोड़ा-थोड़ा समय निकाले धीरे-धीरे अपने पढ़ाई में मन आपका लगने लगेगा हो सकता है आपका सुबह पढ़ाई में ध्यान जादा लगता हो साथ से आठ घंटे की नीन जरूर लेनी जाहिए इससे आपका दिमाग रिलाक्स रहेगा और आप जब पढ़ाई करने बैठेंगे तो पूरी कॉंसेंट्रेशन के साथ पढ़ाई कर पाएंगे अगला तरीका है कि चिंता ना करें आपके पास बहुत कम समय है और एक्जाम नस्दीक है तो ऐसे वक्त में अपने आप से एक सवाल करें कि आपके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है पढ़ना या फिर चिंता करना चिंता करने में समय बरबाद ना करें और अपना ध्या कि खत्म होने के बाद अपने आपको इनाम यानि कि कोई टॉपिक जब खत्म कर लिया हो तो अपने आपको एंटेटीन भी कर सकते हैं कोई कीट सुन ले एक घंटे लगातार पढ़ लिया है तो दस मिनट के लिए अपने आपको बाहर घुमाने ले जाएं तयार रहें जी हा, दोस्तों, पढ़ाई करने से पहले आपको जिस जिस टूल की जरूरत है, वो पहले से लेकर बैठे। पढ़ते वक्त बार-बार स्केल, पैंसिल, एक्स्ट्रा बोक लेने के लिए उठे नहीं। एक बार में सारी चीजें लेकर बैठें और फिर मन लगाकर पढ़ाई करें। इसके अलावा दोस्तों, आप अपने पास वाइट शीट रख सकते हैं। बहुत से विद्यार्थी जब पढ़ने बैठते हैं तो उनका ध्यान कहीं और होता है। इसकी वज़े से कि उनका वाइ क्लियर नहीं होता। पढ़ना क्यूं जरूरी है अपने आपको ये वाइ क्लियर करना जरूरी है। आप अपनी जिन्दगी में क्यों पढ़ना चाहते हैं financial, career की वज़े से, self-respect की वज़े से, parents को कैसा लगेगा, क्या वज़े है जिसके लिए उनका पढ़ना ज़रूरी है, तो ये चीजें अपने दिमाग में clear कर ले, इसके साथ ही आप अपने दिमाग को meditate करें, जिससे की 5-5 मिनट ही करें, दीरे दीरे इस समय अवधी को बढ़ाएं, इस वक्त में आपको meditate करने से आपका ध्यान जादा लगेगा, दोस्तों अगर कोई ऐसी इस्तिती आजाए, जैसे आपके पडोस में दीजी बजरा है, आपके घर में बच्चों का शोर है, आपके घर में कोई इसे में entertainment का अपना favorite गाना आप डाउनलोड करके headphone लगाकर सुन सकते हैं, और पढ़ाई कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि आपको इसमें शब्दों के गाने सुनने, आप चाहें तो musical videos भी सुन सकते हैं, जैसे कि YouTube पे आपको कई बार समुंदर के आवाज के audio मिल जाएंगे, या फिर पक्षियों के आवाज के white noise भी हो सकता है, white noise एक तरह का sound है, जिसे लोग अपने आपको ध्यान में लगाने के लिए सुनते हैं, या आपको इंटरनेट पर आसानी से मिल जाएगा, ये थे कुछ आसान से तरीके पढ़ाई में ध्यान लगाने के, आपको हमारे वीडिय कैसा लगा दोस्तों, इसके बारे में हमें जरूर बताएं, जोड़े रहें चमतकारी तोटके के साथ